मैं आपको Asian Paint जो स्टॉक है उसके ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में Asian Paint जो स्टॉक है उसके ऊपर क्या करके चलना चाहिए। कंप्लीट यहाँ पे टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। कंपनी के कोई भी यहाँ पे फंडामेंटल में चेक नहीं कर रहा हूँ। रही फंडामेंटल की बात करेंगे तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। क्वार्टरली टू क्वार्टरली रिजल्ट बहुत ज़बरदस्त और ईयर बाय ईयर में भी देखो तो बहुत ज़बरदस्त, प्रमोटर की भी ज़बरदस्त होल्डिंग है, एफ की भी ज़बरदस्त होल्डिंग है। लेकिन आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो लगभग लगभग पाँच परसेंट में पाँच परसेंट का डाउनफॉल आपको आज के ट्रेडिंग सेशन में Asian Paint के ऊपर लगते हुए देखने को मिला। लगभग लगभग वन एटी फाइव रुपीज़ के आसपास आज के ट्रेडिंग सेशन में गिरावट देखने को मिली। रही बात यहाँ पे कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेस के ऊपर यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा। कंप्लीट एनालिसिस टेक्निकल बेस के ऊपर रहेगा। काफ़ी दिन से देखोगे तो इस रेंज के अंदर ही ट्रेडिंग कर रहा है। तो ऊपर का रेंज यहाँ पे मैं कर देता हूँ ये ब्लू लाइन में और नीचे वाला ब्लैक लाइन में किया। आप देख सकते हो इसी रेंज के अंदर काफ़ी दिन से ट्रेडिंग कर रहा है। रही बात जो रैली चली थी Asian Paint के ऊपर देखो तो लाजवाब रैली देखने को मिला। मार्केट के अंदर आपको डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, तभी भी आपको इस स्टॉक के अंदर रैली देखने को मिल रहा है। तो रैली की दो वजह होती है, ध्यान में रखिए। जब भी Crudeoil के अंदर आपको जब भी गिरावट मिलेगी तो आपको यहाँ पे इस स्टॉक के अंदर आपको जरूर बाइंग देखने को मिलेगा। और जैसे Crudeoil के अंदर गिरावट देखने को मिल रही थी वैसे ही इस स्टॉक के अंदर रैली देखने को मिला। और इसके पहले आपको गिरावट देखने को मिली थी उस टाइम पे आपको Crudeoil के अंदर रैली देखने को मिला था। तो यहाँ पे चालीस परसेंट के आसपास आपको इस स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल रहा है। और इसके पहले वाली जो गिरावट आई थी वो कितने परसेंट की आई थी यहाँ पे भी कैलकुलेट करता हूँ मैं। तो ये छोटा सा यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था, उसके बाद ये लगभग लगभग अठारह परसेंट की गिरावट आई थी। और उसके पहले वाले और जो उसके पहले वाली जो गिरावट आई थी यहाँ पे देख लीजिए वो ऑलमोस्ट यहाँ पे कम से कम देख लीजिए अट्ठाईस से लेके तीस परसेंट के आसपास यहाँ पे आपको गिरावट देखने को मिला था। लगभग लगभग तीस परसेंट की गिरावट के बाद यहाँ पे ऑलमोस्ट अभी चालीस परसेंट के आसपास रैली देखने को मिला। बहुत ज़बरदस्त रैली आपको यहाँ पे देखने को मिला। अभी आगे की चाल क्या होनी चाहिए, देखो इस रेंज के अंदर काफ़ी दिन से ट्रेडिंग कर रहा है। लगभग लगभग यहाँ देख लीजिए सितंबर से लेकर अक्टूबर महीने का पूरा कंप्लीट ये मंथ कंप्लीट हो गया है। एक से एक महीने के बीच में इसी के अंदर ट्रेडिंग कर रहा है। तीन हज़ार दो सौ का नीचे का रेंज और ऊपर का रेंज तीन हज़ार छः सौ का ऊपर का रेंज, इसी रेंज के अंदर ट्रेडिंग कर रहा है। बीच में लगभग लगभग देख लीजिए छब्बीस सौ रुपये के आसपास ट्रेडिंग कर रहा था। फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग कंपनी है। आप यहाँ पे एक रेगुलर इनकम भी जनरेट कर सकते हो। रेगुलर इनकम आपको जनरेट करना है तो ये स्टॉक बहुत अच्छा है। ओवरऑल ट्रेंड देखोगे तो मैं यहाँ पे मंथली चार्ट लगाऊंगा या वीकली चार्ट लगाऊंगा तो इसका चार्ट देखोगे तो कभी भी इसने अपने लो को कभी नहीं काटा। तो यहाँ पे देख लीजिए ओवरऑल मैं इसका चार्ट लगा दूँ तो ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। कभी ये एक ज़माने में लगभग लगभग दो हज़ार नौ दो हज़ार बारह के अंदर की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन में ड्रॉ करता हूँ तो ऑलमोस्ट देखोगे तो दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार, दो हज़ार दो सौ रुपये के बीच में ट्रेडिंग कर रहा था दो हज़ार बारह में। और दो हज़ार बारह से इतना कर, कितना परसेंट का रैली दिया वो भी देख लीजिए, ऑलमोस्ट दो हज़ार परसेंट की इसने रैली दे चुका है। मतलब ये दस साल के अंदर आपको यहाँ पे दो हज़ार परसेंट रिटर्न दे चुका है और यहाँ से भी ये दो हज़ार परसेंट आपको आने वाले दस साल के अंदर रिटर्न देने वाला है। तो दो हज़ार परसेंट मैं एग्रीगेट करता हूँ आज के क्लोजिंग प्राइस से, तो दो हज़ार मतलब ये स्टॉक कितना जा सकता है आप सोच सकते हो। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए दो हज़ार।
परसेंट की मैं बात करता हूँ, आने वाले दस साल का आपका टारगेट होगा तो कम से कम ये स्टॉक आने वाले दिनों में साठ हज़ार तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो टारगेट आपका इसके स्टॉक के अंदर लॉन्ग टर्म का टारगेट है, तो बिल्कुल इस स्टॉक के साथ बने रहिए। टारगेट यहाँ पे साठ हज़ार तक रहेगा। आने वाले दिनों में Asian Paint के ऊपर आपको होल्ड करना है। आने वाले दस साल का आपका टारगेट है तो बिल्कुल आप इस स्टॉक के साथ होल्ड कर सकते हो। जिस तरीके से इसके चार्ट दिख रहे हैं उस चार्ट के बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश किया। जो बैक डाटा होता है उसी के बेस के ऊपर एनालिसिस किया जाता है। रही बात इसके कॉम्पिटिटर, एक दो ही ऐसे कॉम्पिटिटर है जो पेंट स्टॉक के अंदर कॉम्पिटिटर है। आने वाले दस साल का भी इसका स्कोप है और दीपावली जैसे आती है उस टाइम पे भी इसकी बहुत ज़्यादा बाइंग देखने को मिलती है। दीपावली के पहले पहले इस स्टॉक के अंदर आपको बाइंग देखने को मिलती है और वही देखने को मिला। अभी आपको यहाँ पे एक ब्रेकआउट के ऊपर बाई कर सकते हो या टॉप से 10 परसेंट की गिरावट आती है तब आप बाई कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं डेली कैंडल लगाता हूँ, तो किसी को फ्रेश एंट्री लेना है तो 10 परसेंट की गिरावट एग्रीगेट कहाँ होती है, क्योंकि आज तो पाँच परसेंट की गिरावट हो चुकी है। कोई भी स्टॉक एग्रीगेट पंद्रह से बीस परसेंट का करेक्शन हो जाता है। मैं टॉप से एक कैलकुलेट करता हूँ तो बीस परसेंट निकल के आ रहा है लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास और दस परसेंट निकल के आ रहा है लगभग लगभग बत्तीस रुपये के आसपास। तो आपको फर्स्ट बाइंग अभी कहाँ पे करना है, लगभग लगभग बत्तीस रुपये से आसपास करना है, बत्तीस सौ के आसपास आता है। तो फर्स्ट बाइंग आपको बत्तीस सौ के आसपास करना है, वहाँ पे मिलता है तो फर्स्ट बाइंग करिए और सेकंड बाइंग और दस परसेंट गिरता है तो और एक बाइंग आपको तीन हज़ार के आसपास करना है। लॉन्ग टर्म टारगेट मैंने यहाँ पे बता ही दिया, आने वाले दिनों में ये स्टॉक आने वाले दिनों में साठ हज़ार तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। आने वाले दस साल का होल्डिंग प्लान है, लॉन्ग टर्म का प्लान है, तो इस स्टॉक के साथ आप जरूर जा सकते हो। पिछले वाला जो इन्वेस्टमेंट के बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश किया, लगभग लगभग दो हज़ार परसेंट का इसने ऑलरेडी रिटर्न दे चुका है। दो हज़ार बारह से देखोगे तो दो हज़ार बाईस बाईस का जो आंकड़ा है उसके बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश किया मैंने। अभी बात करते हैं शॉर्ट टर्म में दो से लेके एक साल का किसी का छः महीने का व्यू है तो कितना रिटर्न दे सकता है। तो एग्रीगेट चालीस परसेंट का रिटर्न एग्रीगेट देता है और यहाँ से दस परसेंट का करेक्शन होता है, मतलब तीन हज़ार के आसपास आता है और वहाँ से मैं चालीस परसेंट का रैली दिखाता हूँ तो यहाँ पे चार हज़ार तीन सौ तक आपको टारगेट मिलेगा। तो चार हज़ार तीन सौ के टारगेट के साथ बिल्कुल यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। शॉर्ट टर्म में आपको चालीस परसेंट की रैली कहाँ से कैलकुलेट किया मैंने, तीन हज़ार के भाव के एग्रीगेट किया, मतलब तीन हज़ार वो गिरावट आती है और वहाँ से वो चालीस परसेंट की रैली देता है, तो आप यहाँ पे चार हज़ार तीन सौ के टारगेट के साथ होल्ड कर सकते हो। आने वाले दस साल का इस स्टॉक के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट का प्लान है तो ये आपको साठ हज़ार तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है।